इस कंपनी के प्लान को समझ लीजिए। अब बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि ये घटना हो गई, जॉनी सर को ये उठा, अरे बड़ी तरह के न्यूज, बड़ी तरह की न्यूज, ये भाई नॉर्मल प्रोसेस है। अब ये कंपनी इतनी बड़ी मा, बड़ी मात्रा में अपने पंख फंसा रही है ना, अपना फन पसार रही है कि बहुत सारे लोगों का नजर लगा हुआ है इसके ऊपर, नजर गड़ाए हुए हैं। तो बोले अरे यार ये हो जाएगा, हम ये आ जाएगा तो हमारा ये हो जाएगा, ये आ जाएगा तो हमारा वो हो जाएगा। ये नॉर्मल प्रोसेस के लिए गए हुए हैं, वो प्रोसेस का जो निपटारा होगा उसको करके वापस आके हमारा काम शुरू कर। आपकी वेबसाइट तो नहीं बंद हुई है ना, आपका वेबसाइट तो काम नहीं बंद हुआ है ना। जो लोगों को इतने बड़े बड़े कुरियर आए, एप्पल के मोबाइल आए, टी शर्ट आए, कैप आए, एप्पल के टैब आए, इतने सारे लोगों को हमारे डाउनलाइन कम से कम अठारह लोगों के अपने टैब आए, मैं उनको बाउचर आया पचास पचपन हजार रुपए का उन, उनका बाउचर के थ्रू उन्होंने अर्न कर लिया। बताइए ऐसी कौन कंपनी जो स्टार्ट होने से पहले इतना पैसा निछावर कर रही है? आपको क्या लगता है कि जॉनी सर का अगर केस चल रहा है बीस लाख, तीस लाख, चालीस लाख जो भी रुपए लगेगा, क्या आप लोग दे रहे हैं? ये कंपनी अपना खर्चा कर रही है मेरे भाई, आप लोगों से नहीं ले रही है कंपनी। आपका तो पैसा गया नॉर्डिक में, नॉर्डिक ने आपको पीवी दे दिया, पीवी पीवी करके बाद छोड़ दिया। तो थोड़ा सा समझिए।
जी विशाल जी ने हैंड रेज किया है।
हाँ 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 जी विशाल सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। प्लीज सर दो शब्द रखिए। और आपके दो शब्द रखने से पहले मैं सभी लोगों को बताना चाहता हूँ, यहाँ एक हजार लोग हैं और यूट्यूब पर भी दो तीन हजार से ऊपर लोग अभी देख रहे हैं इसको।
Thank you
दोस्त, हम आजादी के लेने वाले मतवाले हैं, हम आजादी लेने वाले वो मतवाले हैं कि हमारे किसी दोस्त को इलाहाबाद में गोली भी लग गई, पेड़ के पीछे अंग्रेजों ने मार दिया, तो भी आजादी मिली उन्नीस सौ सैंतालीस में। किसी भाई को फांसी के फंदे पर लटका दिया गया लाहौर में, तो भी आजादी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मिली। ये jaalifestyle आपकी आर्थिक आजादी के लिए एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है। तो ये आजादी में थोड़ी बहुत कठिनाइयां आएंगी, उस कठिनाइयों से हमें घबराना नहीं है। हम एक बेहतर से बेहतर बरगद का पेड़ बन के रहेंगे और जिसकी जड़ें भी लोग मजे से उसका हवा, पत्तों का हवा खाते हैं और जड़ों में भी बैठते हैं कुर्सी लगा के, कुर्सी ऐसा। तो ये आजादी है, आजादी हम लेके रहेंगे। थोड़ी बहुत आएगी घटनाएं, उससे हम विचलित नहीं होंगे। जी विशाल सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
thank you thank you so much Pandey ji. बहुत अच्छे से आपने जो चीजें रखनी थी, रिलेट करनी थी और जो अभी का माहौल है उसके बारे में बहुत अच्छे से सचेत किया सभी को। और मेरे प्यारे दोस्त सभी इस बात को बहुत ही अच्छे से और बखूबी जानते हैं और वो भी jaalifestyle क्या है, कैसा कंपनी है, किस तरीके से वर्किंग कर रहा है, वर्किंग करते आ रहा है और क्या विजन मिशन है कंपनी का, लगभग सारे लोग बहुत अच्छे से इस चीज से रिलेट है।
दूसरी बात, अभी देखिए दोस्तों, जो भी चीज सर्कल अभी हो रहा है या जो भी चीज घटित हो रही है, मैं इसके ऊपर एक सिंपल चीज कहना चाहूंगा कि आज की डेट में लगभग कंपनी ने आठ दिन पहले हम लोगों को ये तक बता दिया कि दोस्त, जो के वाई सी के लिए, जो खुद को सत्यापित करने के लिए आपको जो भी दस यूरो का चार्ज आप अपने खुद को सत्यापित करने के लिए पे करते थे, वो तक आपको पे करने की अभी जरूरत नहीं है। आप लोगों को अपने इस प्लेटफॉर्म में इनवाइट कर सकते हो, उनका पी वी करने की जरूरत नहीं, उनको के वाई सी के लिए कोई चार्ज देने की जरूरत नहीं, मतलब सारा चीज फ्री है। वो फ्री में ऐड देखेंगे, अपना पैसा कमाएंगे, जिन लोगों को उनके साथ लाएंगे उन लोगों को पैसा कमा के दे सकते हैं। तो ये सारी चीज कंपनी करने के बावजूद भी आप लोगों को अगर ये चीज का आ, समझ नहीं आती होगी या फिर आप नहीं समझ पाते होगे इस ब्रांड को, तो क्या बोले। और इंडिया में और आउट ऑफ इंडिया कितनी सारी कंपनियां अभी तक हमने देखी है पिछले कई सालों में कि क्या क्या चीजें होती आई है, कितने बड़े फ्रॉड, स्कैम और कितने घोटाले होते आए है, कितना मनी सर्कुलेशन होते आया है। बट ये कंपनी कुछ लेने के लिए नहीं, बल्कि हम सबको, ना कि सिर्फ नंबर्स ऑफ पर्सन, तो राष्ट्र को, कंट्रीज को एक अच्छा इकोनॉमिकल सेटअप, एक अच्छा इकोनॉमिकल बूस्टअप, इकोनॉमिकल एक अच्छा मजबूती वाला पाया बनाने की कोशिश कर रही है दोस्तों। ये कंपनी जैसे जैसे बड़ा होगा, ज्यादा ज्यादा लोग इससे जुड़ेंगे, एड देखेंगे, अर्निंग करेंगे, उससे कंपनी को तो बेनिफिट होगा, बट हम लोग और अपने राष्ट्र के लोगों को जो बेनिफिट इससे मिलने वाले हैं विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट, अभी तक हुआ है ऐसा किस कंपनी में देखा आपने? जेब से एक रुपए की लागत ना लगाते हुए आप रियलिटी में एक जेन्युइन तरीके से और जो सच में ऑनलाइन, जिसको मोदी सरकार या बाकी गवर्नमेंट्स इसको प्रमोट करती है कि ऑनलाइन सेक्टर की तरफ हम जाते हैं, जो आगे का जो युग है, जैसे क्रिप्टो करेंसी हो गया, बाकी के एडवर्टाइजमेंट सेक्टर का युग हो गया, ऑनलाइन शॉपिंग पोर्टल का युग है, ये आने वाला फ्यूचर है, ये सभी को पता है, पूरी इंडिया को पता है। और उसी सेक्टर में अगर कंपनी अपना एक एक कदम बढ़ा रहा है, स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ रहा है, देखते देखते आप इस पंद्रह बीस तारीख से पहले पहले हमारा डेमो एड का प्रोग्राम भी स्टार्ट होता हुआ देखेंगे, वो भी पंद्रह बीस दिन चल के खत्म होगा और आने वाले वन मंथ से बिफोर हम अपने रियल प्लेटफॉर्म को स्टार्ट होता हुआ देखेंगे, जिससे हम सभी लोग अर्निंग करने वाले हैं। कंपनी ने कभी नहीं कहा हम लोगों को कि आप आइए और यहाँ पे कुछ इन्वेस्टमेंट कीजिए, आइए आप लोगों को एक लाख, दो लाख, पांच लाख रुपए यहाँ पे डालना है, या एक लाख डालोगे तो उसका दो लाख मिलेगा।
कंपनी ने हमें पहले ही और पहले दिन से ये चीज बताई गई थी कि जब तक थर्टी लाख तीन मिलियन लोग के वाई सी होल्डर पूरे वर्ल्ड से नहीं होते तब तक एडवर्टाइजमेंट कंपनीज हमें ऐड नहीं दिखाएगा और हम उसके थ्रू जो हमें अर्निंग करना है वो नहीं कर पाएंगे। और ये जो भी टू पॉइंट सेवन फोर यूरो देने का कंपनी हमें दावा करती है तो ऐसे ही नहीं, उसके लिए हमें जॉब वर्क कंप्लीट करना है, डेली के साठ ऐड देखना है। ये अगर हम जॉब वर्क कंप्लीट करेंगे तो ही हमें वो चीज मिलनी है। फ्री में या घर पे बैठ के आप इतना लगाओ इतना मिलेगा, महीने का इतना इतना मिलेगा, ऐसा कभी हमारे कंपनी ने और हमारे किसी बंदे ने, किसी ज्वाइंट पर्सन ने ऐसा कहीं नहीं बोला है जितना मैं जानता हूँ। उसके बावजूद हम कंपनी के साथ जुड़ते हैं तो जो अमाउंट हम के वाई सी खुद के सत्यापित के लिए देते हैं उसके एवज में कंपनी कितनी अच्छी अच्छी चीजें हमें देती है। जैसे कि हम कंपनी के फ्यूचर शेयर्स मिलते हैं हमें, उसके बाद कंपनी के क्रिप्टो करेंसी मिलते हैं, कंपनी के के वाई सी होके हम रियल यूजर बनते हैं। रियल यूजर बनने के कारण हम सारी चीजों का आनंद ले पाएंगे जो जो कंपनी आगे फ्यूचर में एक्टिविटीज करेगी। सेकंड थिंग, कंपनी लॉन्चिंग से पहले देखते देखते अभी तक छह देशों में अपने आप को रजिस्टर कर चुकी है, लीगल डॉक्यूमेंट निकाल चुकी है। धीरे धीरे हर कंट्री में, जिस कंट्री में बैंकिंग की सुविधा आसान है या फिर वो कर सकते हैं उस चीज को, उसको करते आई है। इंडिया की अगर हम बात करें तो जब से बैंक अकाउंट ओपन हुआ तो पिछले तीन चार महीने का जैसे जैसे वो सारी चीज सॉल्व होती गई तो जी एस टी वगैरह ये सारी चीज भी कंपनी अपने एंड से कंप्लीट करती गई है। तो सारी चीज हो रही है बराबर। अभी तो स्टार्ट होना बाकी है कंपनी को, तो अभी तो स्टार्ट भी नहीं हुआ, मतलब मनी का लेन देन नहीं हुआ। जैसे कि हमने कंपनी को ना कोई पैसा दिया है और ना ही कंपनी हमें कोई पैसा दे रही है। अभी तो प्रोजेक्ट स्टार्ट होना है, हमने तो अभी तक सिर्फ अपने आप को सत्यापित किया है। के वाई सी करने का दस यूरो का चार्ज जो है वो नॉर्डिक कंपनी को पे किया है, ना कि jaalifestyle को। बट अगर ऐसी कोई चीज होती है तो हम सभी लोग समझदार है और अपनी गवर्नमेंट भी हमारे भले के लिए जो भी करेगी अच्छा ही करेगी। जो भी पूछताछ करना है या जो भी इंक्वायरी है वो भी यही चाहेगी कि आगे चल के कोई गलत चीज ना हो, बड़ा कोई स्कैम ना हो या फिर कोई गलत चीजों में हमारी भारतीय जनता ना अटके ना फंसे। तो उनके जगह पे सही है, उनका काम वो कर रही है, उनको हम अपना काम करने देते हैं और हम अपना काम करते हैं। जैसे धीरे धीरे इन्वेस्टिगेशन और बाकी की प्रोसेस आगे बढ़ेगी, धीरे धीरे करके सारी चीजें उजाले में आएंगी, तो ये सारी चीजें अपने आप सॉल्व हो जाएगी।